नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Happy Foods की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे वसा यानी कि फ़ैट के बारे में और जानेंगे कि फ़ैट हमें किस रूप में या किस स्रोत से प्राप्त करना चाहिए, कौन सा फ़ैट हमारे लिए स्वास्थ्यकर है और कौन सा फ़ैट हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। दोस्तों, हमेशा आपने सुना होगा ये कहा जाता है कि देसी घी यानी कि गाय के दूध से बना घी ज़्यादा स्वास्थ्यकर है। कुछ लोग कहते हैं जो भैंस या बकरी के दूध से आप फैट प्राप्त करते हैं, वसा प्राप्त करते हैं, वो आपके लिए स्वास्थ्यकर है। इसी के विपरीत दोस्तों, अगर एडवांस साइंस की बात करें, मॉडर्न साइंस की बात करें, तो आजकल कहा जाता है कि आपको अपने खाना बनाने के लिए तेलों का इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे वो तिल के तेल की बात करें, सूरजमुखी के तेल की बात करें, मूंगफली के तेल की बात करें, जैतून के तेल की बात करें, ये तमाम तरह के तेल हैं। इनको कहा जाता है कि आपको अपने डाइट में इन तेलों को इस्तेमाल करना चाहिए, अपना खाना बनाने के लिए इन तेलों का इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इसी बात पर हम चर्चा करेंगे, इसी बात को जानेंगे कि हमारे लिए कौन सा स्वास्थ्यकर है, क्या देसी घी हमारे लिए फ़ायदेमंद है या इसके विपरीत तेल हमारे लिए फ़ायदेमंद है। दोस्तों, अगर दोनों में अगर आप डिफरेंस करने की बात कहें तो शायद बहुत कम लोग जानते होंगे कि तेल और घी के बीच का क्या अंतर होता है। दोस्तों, अगर कोई भी फैट आपके रूम टेम्परेचर पर जो 18 से लगभग 24 डिग्री सेल्सियस रहता है, अगर इस टेम्परेचर पर जो वसा है, आपकी जो फैट है, वो जम जाता है तो मानिए वो घी की श्रेणी में है, और जो 18 से 24 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर तरल रूप में पाया जाता है वो तेल की कैटेगरी में आएगा। तो दोस्तों, इसमें आपको एक चीज़ और जानने की ज़रूरत है, जो आपका घी है इसमें दो कंपोनेंट आपको देखने को मिलेंगे, एक होता है सैचुरेटेड फैट, एक होता है अनसैचुरेटेड फैट। सैचुरेटेड फैट दोस्तों वो जिसकी वजह से घी जमता है, सैचुरेटेड फैट की वजह से जमता है। जो रूम टेम्परेचर पे आपका घी जम रहा है उसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा ज़्यादा है, ये लगभग 70% तक जाती है। अगर आप गाय के घी की बात करें, भैंस के दूध के बने घी की बात करें, तो उसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा लगभग 70% होती है और अनसैचुरेटेड फैट की मात्रा लगभग 29.9% के आसपास रहती है। 0.1% जो इसमें कंपोनेंट है उसमें आपके कई मिनरल्स रहते हैं, विटामिन्स रहते हैं, अन्य यौगिक्स पाए जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों तेल के बारे में। तेल जिसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा कम पाई जाती है, इसमें अनसैचुरेटेड फैट की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है। दोस्तों, अगर आपके स्वास्थ्य के लिए बात करें, फैट आपके लिए बहुत ज़रूरी है, आपकी बॉडी के लिए, आपकी बॉडी को एनर्जी देने के लिए, आपकी जो शरीर का जो संरचना है उसके डेवलपमेंट के लिए आपको फैट की ज़रूरत होती है। लेकिन कई लोग आज के टाइम में फैट से बचने की कोशिश करते हैं, कम फैट का सेवन करना पसंद करते हैं। दोस्तों, यहाँ एक चीज़ आपको ये भी जाननी चाहिए, कुछ फैट तो आप अनदेखे रूप में सेवन करते हैं, कुछ को आप देखते हुए सेवन करते हैं। अनजाने रूप में जो आप फैट का सेवन करते हैं वो आपको जितनी भी आप अनाज का सेवन करते हैं, दालों का सेवन करते हैं, इनमें आपको फैट प्राप्त होता है। चाहे आप ड्राई फ्रूट का सेवन कर रहे हैं, पीनट्स का सेवन कर रहे हैं, तिल का सेवन कर रहे हैं, इन सब में आपको फैट प्राप्त होता है, जिसको कहा जाता है कि आपने अनदेखे रूप में फैट का सेवन किया है। एक कंपोनेंट होता है, एक पार्ट होता है जिसको आप देखते हुए सेवन करते हैं। चाहे आप खाना बनाते हुए जो तेल का इस्तेमाल करते हैं, फैट का इस्तेमाल करते हैं, वो उस कैटेगरी में आएगा, या आप ऊपर से पोर करके जो खाते हैं वो उस कैटेगरी में आएगा। कुछ आप डीप फ्राई करके खाते हैं तो वो उस कैटेगरी में आएगा। तो ये दो तरह से आप फैट का इंटेक करते हैं। अब बात आती है आपको कौन सा फैट इंटेक करना चाहिए। दोस्तों, आजकल आप देख रहे होंगे कि लोगों में हार्ट संबंधी बीमारी ज़्यादा पनप रही है। अगर आप सैचुरेटेड फैट का सेवन करेंगे, एक लिमिट तक आपकी बॉडी इसको कंज्यूम कर पाती है, इसका डाइजेशन कर पाती है, उसके बाद ये आपकी बॉडी में, आपकी नसों में जो बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको धीरे-धीरे उसकी परत बननी शुरू हो जाती है, एक प्लाक जमना शुरू हो जाता है और ये धीरे-धीरे ब्लॉकेज की तरफ जाता है। इसलिए दोस्तों, आज की एडवांस साइंस, जो मॉडर्न साइंस है, वो इस बात को प्रमोट कर रही है कि आपको सैचुरेटेड फैट का इंटेक कम करना चाहिए। आप अगर घी का सेवन करते हैं, चाहे आप गाय के दूध से बने हुए घी की बात करें या भैंस के दूध से बने घी की बात करें, बकरी के दूध से बने घी की बात करें, इसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा ज़्यादा होती है, जो आपके हार्ट संबंधी बीमारियों के लिए एक कारक हो सकती है या उसका कारण बन सकती है। इसके विपरीत दोस्तों, जो तेल आप चाहे सरसों के तेल की बात करें, मूंगफली के तेल की बात करें, तिल के तेल की बात करें, जैतून के तेल की बात करें, इसमें अनसैचुरेटेड फैट की मात्रा ज़्यादा होती है, सैचुरेटेड फैट की मात्रा इसमें कम पाई जाती है। आप इसका सेवन करिए, ये आपके लिए ज़्यादा स्वास्थ्यकर होगा। दोस्तों, अगर फैटी एसिड्स की बात करें, जितने भी आपको तिलहनों से मिलते हैं, जितने भी तेल आपको वनस्पति से प्राप्त होते हैं, इनमें फैटी एसिड्स की चेन जो आपके हार्ट के लिए अच्छी होती है, विटामिन ई की बात करें वो अच्छा पाया जाता है, विटामिन ए की बात करें, विटामिन डी की बात करें, ये उनमें अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए, आपके हार्ट के लिए अच्छा माना जाता है। दोस्तों, फैट जो अपने आप में मैंने जैसे बताया आपके लिए एनर्जी देने का काम करता है। अगर आप कंपैरिजन करें, अगर आप एक ग्राम फैट का इंटेक करते हैं तो इससे लगभग आपको नौ कैलोरीज प्राप्त होती है। अगर आप एक ग्राम प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट इनका सेवन करते हैं तो उनसे लगभग आपको चार कैलोरी प्राप्त होती है। यानी कि जितना भी आपको प्रोटीन से, कार्बोहाइड्रेट से जो एनर्जी आपको प्राप्त होती है, जो कैलोरीज आपको प्राप्त होती है, उसका लगभग दो गुना आपको फैट से कैलोरीज प्राप्त होती है। आपकी बॉडी के लिए एनर्जी देने के लिए फैट ज़रूरी है, लेकिन कहा जाता है इसका आपको सीमित मात्रा में सेवन करना चाहिए। ज़्यादा मात्रा में आप सेवन करेंगे तो इससे आपको जो मोटापा है वो बढ़ने की संभावना ज़्यादा रहेगी। साथ ही साथ आपको हार्ट संबंधी बीमारियां हो सकती है, आपका हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है। अगर बात करें कोलेस्ट्रॉल की, जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वो बढ़ने की संभावना रहती है। तो इसलिए दोस्तों, आप जो भी तेल का इस्तेमाल करें। अगर आपको हार्ट संबंधी बीमारी है तो कोशिश कीजिए कि आप अनसेचुरेटेड फैट, जो पॉली अनसेचुरेटेड फैट है या मोनो अनसेचुरेटेड फैट है, आप उनका सेवन करिए। इसके लिए आप जैतून का तेल का सेवन कर सकते हैं, सरसों के तेल का सेवन कर सकते हैं, मूंगफली के तेल का सेवन कर सकते हैं, तिल के तेल का सेवन कर सकते हैं, सूरजमुखी के तेल का सेवन कर सकते हैं। ये आपके लिए स्वास्थ्यकर होगा। ग्रोइंग बच्चा है, आपको अगर कोई हेल्थ इशू नहीं है तो आप देसी घी का सेवन कर सकते हैं। उसमें आप गाय के दूध से बने हुए देसी घी का सेवन करिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियरी होगा। उसमें विटामिन अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं, साथ ही साथ उसमें जो ओमेगा फैट की जो चेन है वो भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो को देखकर आपके मन में जो डाउट है देसी घी या तेल, इसमें से किसका चुनना चाहिए अपने स्वास्थ्य के लिए, तो मैं प्रेफर करूँगा आपको तेल की तरफ जाना चाहिए। उसमें भी प्रेफर करूँगा आप जैतून का तेल यानी जिसको ऑलिव ऑयल कहते हैं उसका सेवन करिए, सरसों के तेल का सेवन करिए, तिल के तेल का सेवन करिए, ये आपके लिए स्वास्थ्यकर होंगे। दोस्तों, यही आज की वीडियो का कंटेंट था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो लाइक शेयर जरूर करिएगा और इसी तरह की वीडियो को जानने के लिए मेरे चैनल को भी शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार।